SUPER SON-IN-LAW की इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि वो जो हमारा लेफ्ट गार्ड होता है वो उस लड़की के यानी उस जुयान के पीछे भाग रहा होता है। वो कहता है लड़की तुम्हारे यहाँ से भागने का कोई चांस ही नहीं है। कहता है जब मैं यहाँ इस समर सोलिस्टिक सिटी में आया था तो मैंने अपनी पावर को सप्रेस कर लिया था, जिसके कारण किसी को भी मेरी प्रेजेंस और मेरी ट्रू पावर का पता ना चले। पर लगता है आज समय आ चुका है, मुझे अपनी ट्रू पावर दिखानी होगी। फिर तभी ये देख के वो लड़की कहती है ये लेफ्ट ये पक्का कोई ना कोई गार्ड होगा उसका किंगशी का, ये पक्का शाही फैमिली का कोई ना कोई गार्ड होगा, इसलिए मुझे इससे जल्द से जल्द भागना होगा। इसकी पावर मैं सही ढंग से सेंस नहीं कर पा रही, यानी ये मुझसे कहीं ज़्यादा पावरफुल है, मुझे यहाँ से जल्द से जल्द निकलना होगा। फिर तभी वो अपने उस फ्लेम वाला आर्टिफैक्ट निकाल लेती है जिसको हमने पिछले एपिसोड में देखा था। तो अटैक उस आर्टिफैक्ट को देख के वो हमारा लेफ्ट गार्ड अपने उनमें कहता है बाप रे ये तो एक स्टार आर्टिफैक्ट है, अरे नहीं मेरा कोई चांस नहीं कि मैं यहाँ पे इस वक्त जीत सकूँ, मुझे यहाँ से निकलना होगा। वो कहता है लगता है तुम्हारे पास ये आर्टिफैक्ट आने के बाद लगता है तुम कुछ ना कुछ तो करने वाली हो, खैर अभी मैं तुमसे पंगा नहीं लूँगा, इसलिए आज नहीं तो कल मैं फ्यूचर में तुमसे ज़रूर मार दूंगा। और इसी के साथ वो यहाँ से भाग जाता है। ये देख के वो कहती है क्या भाग गया। और फिर सीन आता है फिर से किंगशी और उसके फादर इन लॉ पे। किंगशी का फादर इन लॉ मतलब कि यून का फादर अपने में कहता है इसकी बॉडी बहुत बुरी तरीके से हर्ट हो चुकी है, बहुत बुरी तरीके से इसे चोट लगी है, पता नहीं इसको कैसे लगी। फादर इन लॉ यानी किंगशी का फादर इन लॉ उसके पास आता है, उसका हाथ पकड़ता है, उसकी नर्व चेक करता है, उसकी पावर को फ्लो करता है अपने अंदर। फिर तभी वहाँ पे यून और शाई वैंग भी आ जाती है। यून कहती है डैड किंगशी कैसा है, वो ठीक है ना, उसे ज़्यादा चोट तो नहीं लगी ना? के फादर वहाँ पे कुछ नहीं बोलते, एकदम साइलेंटली खड़े होते हैं। ये देखिए यून और शाइवेंग पूरे हैरान होते हैं। और फिर तभी धीरे धीरे यून और शाइवेंग भी समझ जाते हैं। वो कहते हैं डैड किंगशी, किंगशी कैसा है, उसके साथ ही कैसे हुआ, क्या हुआ, बताइए डैड। और फिर तभी यून वहाँ पे रोने लग जाती है। वो कहती है नहीं डैड प्लीज़ मत कहना, कह दीजिए आप झूठ बोल रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता डैड, प्लीज़ कह दीजिए ये झूठ है। नहीं नहीं किंगशी, किंगशी नहीं मर सकता, ऐसा नहीं हो सकता डैड प्लीज़। ये सुन के उसके फादर कहते हैं किंगशी मरा नहीं है पर वो मर रहा है। ये सुन के वो कहते हैं डैड, डैड प्लीज़ उसको बचा लीजिए, प्लीज़ कुछ ना कुछ तो कीजिए, ऐसा मतलब नहीं हो सकता, प्लीज़ उसे बचा लीजिए। वो उसको पूरी बात बताते हैं। वो कहते हैं किंगशी अब तक मरा नहीं है पर लेकिन ये जल्द ही मरने वाला है, मैंने इसकी नसें चेक की है, इसके शरीर में इस वक्त रेड फिनिक्स और यहाँ तक कि ब्लैक टर्टल्स और ग्रीन ड्रैगन तीनों की जो पावर है वो इस वक्त स्टेबलाइज नहीं है, जिसके कारण इसके शरीर में जो पावर है फ्लो वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, यहाँ तक कि ये जल्द ही शायद तक एक्सप्लोड होने वाला है, मतलब कि फटने वाला है। कि यून कहती है चाहे मुझे अपनी जान क्यों ना देनी पड़े, मैं अपने हस्बैंड को, अपनी डार्लिंग को बचाऊंगी, मैं इसे, मैं इसकी पूरी मदद करूंगी इसे बचाने के लिए, इसलिए मैं जा रही हूँ उसकी मदद करने के लिए। यून के फादर कहते हैं बेटा ये बहुत अलग है जैसा तुम सोच रही हो, मैं जानता हूँ तुम क्या कहना चाहती हो पर लेकिन ऐसा वैसा नहीं है, तुम जैसा सोच रही हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यून। अगर तुम डुअल कल्टीवेशन मेथड की अगर बारे में सोच रही हो तो यून मैं बता दूँ वो एकदम बेकार है। अगर इसे बचाने का सिर्फ एक तरीका है, वो है इसका ब्रेक थ्रू। अगर इसी अभी टाइम पे ब्रेक थ्रू कर ले पर ये सही रहेगा, पर लेकिन अभी हमारे पास यहाँ पे वाइट टाइगर नहीं है, अगर इसके पास वाइट टाइगर का एट्रीब्यूट भी आ जाए तो फिर यहाँ ये ब्रेक थ्रू कर सकता है, ये बच सकता है, पर लेकिन मुझे नहीं लगता वाइट टाइगर कभी यहाँ आएगा, इसलिए हम शायद तक किंगशी को कभी नहीं बचा सकते।
ये सुन के यून बहुत ज़ोर से रोने लग जाती है। वो कहती नहीं डैड प्लीज़ कोई ना कोई रास्ता होगा, मैं मैं अपने हस्बैंड को इस तरह मरने नहीं देख सकती, अपने अपनी आंखों के सामने इस तरह दर्द में नहीं देख सकती, मुझे मुझे कितना सा बुरा लग रहा है, चाहे मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े, मैं इसकी मदद करूँगी। सुन के यून अपने यून के फादर अपने हाथ में अपनी आइस फायर को, अपनी ग्रे ड्रैगन, अपनी ग्रीन ड्रैगन फायर को रिलीज़ करते हुए कहते हैं मैं इसकी मदद कर सकता हूँ, बस इसको एकदम आसान से एक डेथ देने में, मैं इसे भी मैं भी इसे इस तरह इस तरह पेन में इसे सफरिंग करता हुआ नहीं देख सकता, इसलिए मुझे इसे एकदम आराम की मौत मारनी होगी। लेकिन तभी यून बीच में आ जाती है। वो कहती है नहीं डैड प्लीज़ आप ऐसा नहीं कर सकते, आप मेरे हस्बैंड को मेरे सामने नहीं मार सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते, हमारे पास कोई दूसरा रास्ता होगा, हम उसका इस्तेमाल करेंगे। यून के फादर कहते हैं बेटा प्लीज़ मुझे मत रोको, हमारे पास और कोई दूसरा चारा नहीं है, हम इस तरह इसे दर्द में नहीं रख सकते, इसे आज नहीं तो कल मरना ही होगा, या फिर ये अपने आप ही मर सकता है। बेटा मैंने तुम्हें कहा था ना सिर्फ एक ही रास्ता है, अगर ये टाइम पे ब्रेक थ्रू कर लेता है और अपने अंदर जो पावर है उसे स्टेबलाइज कर लेता है तो हाँ ये एक स्टार मास्टर बन जाएगा यहाँ तक कि, और यहाँ तक कि इसकी जान भी बच जाएगी। पर लेकिन वाइट टाइगर यहाँ मुझे नहीं लगता कभी आने वाला है, इसलिए शायद तक ये दर्द के मारे यहीं पर मर जाएगा, इसलिए हम इसे यहाँ मरते हुए नहीं देख सकते। हमें या तो इसे मारना होगा या फिर किसी तरीके से किसी वाइट टाइगर को ढूंढ के उसका एट्रीब्यूट इसके शरीर में डाल के उसका ब्रेक थ्रू करवाना होगा। पर लेकिन हमारे पास टाइम कम है, ऐसा नहीं हो सकता कि अब ये बच सकता है। तभी वहाँ पे एक रोर की आवाज़ आती है और कहता है कि ये ऐसा हो सकता है, मैं इसे बचा लूँगा। ये सुन के वहाँ पे तभी यून के फादर क्या बोलते हैं शाही वैंग को प्रोटेक्ट करते हुए कहते हैं कि मैं भूल गया था कि इस वक्त हम स्टार बीस्ट फॉरेस्ट में है, यहाँ पे बहुत सारे स्टार बीस्ट है, हमें उनसे सतर्क रहना होगा। यून के और फिर तभी पीछे से शाही वैंग कहती है ये आवाज़ एक मिनट, ये बन, ये टाइगर तो ये तो वाइट टाइगर है, ये मुझे देखने में थोड़ा फैमिलियर लगता है। और फिर वाइट टाइगर धीरे धीरे हमारे किंगशी की तरफ बढ़ रहा होता है। ये देख के यून के फादर कहते हैं आखिरकार ये क्या करने की कोशिश कर रहा है। और फिर तभी वाइट टाइगर यून को साइड में करता है, किंगशी के पास जाता है, उसे चाटता है। वाइट टाइगर अपने पंजे को किंगशी के सर के ऊपर रखता है। ये देखिए यून कहती है डैड ये क्या करने की कोशिश कर रहे हैं। ये देखिए फिर तभी यून के फादर उसको बताते हैं ये वाइट टाइगर ये किंगशी की मदद कर रहा है, उसे खतरे से बाहर निकाल रहा है, ये अपनी पावर उसके शरीर के अंदर इंसर्ट कर रहा है, जिसके कारण उसकी किंगशी की पावर जो है वो स्टेबलाइज हो जाए और ये ब्रेक थ्रू करके स्टार मास्टर लेवल पे पहुंच जाए। फिर वो अपने उन्हें कहते हैं ये ये कैसे हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता, मैं अपनी लाइफ में पहली बार देख रहा हूँ कि कोई स्टार बीस्ट किसी किसी इंसान की जान बचाने के लिए अपनी जान खुद देने के लिए तैयार है। यकीन नहीं होता है, आज तक मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा कि कोई एक स्टार बीस्ट किसी इंसान के प्रति इतना ज़्यादा अच्छा, इतना ज़्यादा कभी नहीं। और फिर हम देखते हैं वो जो वाइट टाइगर जो होता है वो अपने अपने वाइट टाइगर एट्रीब्यूट हमारे किंगशी के शरीर में दे रहा होता है और अपने साथ साथ अपनी पावर भी दे रहा होता है, जिसके कारण किंगशी के शरीर में जो पावर है जो कि फ्लो हो रही है वो स्टेबलाइज हो जाए। और फिर फाइनली अब हमारे किंगशी के पास चारों के चारों स्पिरिट बीस्ट की पावर आ जाती है, स्टार बीस्ट की पावर आ जाती है, white tiger, green dragon, red phoenix और ब्लैक टाइटस, इन चारों की एट्रीब्यूट्स इसके पास आ जाते हैं। फिर हम देखते हैं बहुत सारी स्पिरिचुअल पावर हमारे किंगशी के शरीर में अंदर जारी होती है, वो धीरे धीरे कल्टीवेट कर रहा होता है, अपनी पावर बढ़ा रहा होता है। और फिर यून अपने फादर से पूछती है डैड आखिरकार क्या बात है, किंगशी किंगशी अब तक अब तक होश में क्यों नहीं आया, ये ये तो इस तरह क्यों बैठा है, कोमा में क्यों है। ये सुन के यून के फादर यून को समझाते हैं क्योंकि किंगशी इस वक्त अपनी कल्टीवेशन को अपग्रेड कर रहा है, ये अपने आप को कल्टीवेट कर रहा है, कल्टीवेशन की स्टेज में बैठा है, ये जैसा तक जल्द ही ब्रेक थ्रू करने वाला है। और इसी के साथ ये एपिसोड यही खत्म होता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।